Ashes का तीसरा मुकाबला अपने नाम करा। कप्तानी में Ben Stokes ने महेंद्र सिंह धोनी को पीछे छोड़ा। जी हां, मैं बात कर रहा हूं महेंद्र सिंह धोनी और Ben Stokes की। Ashes का तीसरा मुकाबला फाइनली इंग्लैंड ने जीत लिया और इसके साथ Ben Stokes ने महेंद्र सिंह धोनी का एक रिकॉर्ड भी तोड़ा है। वो रिकॉर्ड क्या है वो हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन पहले अगर हम पूरे मुकाबले की बात कर ले, तीसरे मुकाबले की अगर बात करें तो यहाँ पर पहले इंग्लैंड ने गेंदबाजी करी और ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी पे 263 रन बनाए 10 विकेटों के नुकसान पर ऑल आउट हो चुकी थी। और उसके बाद जब इंग्लैंड बल्लेबाजी पर आई तो वहां पर इंग्लैंड ने 237 रन मारे ऑल आउट होकर और यहां पर जो है ऑस्ट्रेलिया ने 26 रनों की लीड ले ली। उसके बाद जब दूसरी पारी शुरू हुई तो ऑस्ट्रेलिया ने दूसरी पारी में 224 रन मारे ऑल आउट होकर और यहां पर ऑस्ट्रेलिया का टोटल स्कोर हो गया था 250, क्योंकि 26 रन की वो लीड ऑलरेडी ले चुका था। और फिर दूसरी पारी पे जब इंग्लैंड बल्लेबाजी करने आई तो हर बार की तरह इंग्लैंड पे प्रेशर था, लेकिन इंग्लैंड इस बार जीत चुकी है और यहां पर इंग्लैंड ने 254 मारे सात विकेटों के नुकसान पर। इंग्लैंड के जो स्टार रहे हैं, मैं बता दूं यहां पर दो रिप्लेसमेंट आई थी जिनकी वजह से ये मुकाबला कहीं ना कहीं जीता है, chris woakes और एक mark wood. chris woakes की बात करें, उन्होंने बेहतरीन गेंदबाजी करी और बेहतरीन बल्लेबाजी भी करी है। उसके साथ mark wood की भी बात कर लूं तो उन्होंने भी बेहतरीन गेंदबाजी करी और बेहतरीन बल्लेबाजी करी है। mark wood ने पहले ही दिन जब तीसरा टेस्ट शुरू हुआ था तो पहले दिन आप देखें पांच विकेटें चटका दी थी, बता दिया था कि मैं वापस आ चुका हूं। और जिमी एंडरसन को जब रिप्लेस करा गया chris woakes के द्वारा तो लोग काफी परेशान थे, कंफ्यूज थे कि अब इंग्लैंड का क्या होने वाला है। लेकिन यहां पर chris woakes ने सबको गलत प्रूफ करा और यहां पर उन्होंने बता दिया कि वो क्यों आना इस टीम में वर्थ है। अगर मैं बात कर लूं Ben Stokes की कि वो कौन सा रिकॉर्ड है जो उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी का तोड़ा है, तो वो रिकॉर्ड ये है, महेंद्र सिंह धोनी ने अपनी कप्तानी में टेस्ट में चार बारी 250 से ज्यादा चेस करते हुए अपनी टीम को जितवाया है, जबकि Ben Stokes ये कारनामा पांच बार कर चुके हैं। तो कहीं ना कहीं Ben Stokes महेंद्र सिंह धोनी को पीछे छोड़ चुके हैं कप्तानी में। और ये वही Ben Stokes है जिन पर काफी सवाल उठाए जा रहे थे, भले ही उनके बल्लेबाजी को लेकर हो, उनकी कप्तानी को लेकर हो, क्योंकि शुरुआत के जो दो टेस्ट रहे हैं वहां पर Ben Stokes की कोई परफॉर्मेंस नहीं आई, कोई कप्तानी नहीं दिखी। दूसरे टेस्ट में Ben Stokes ने बहुत बेहतरीन कोशिश करी थी और उनकी कोशिश को सबने प्रेस करा था, लेकिन वो कोशिश किसी काम के नहीं आ पाई। लेकिन तीसरे टेस्ट में उन्होंने प्रूव करा कि वो क्यों अच्छे कप्तान हैं और इसके साथ उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। कमेंट्स में बताएं आप कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं और कौन सा फेवरेट प्लेयर है जो आप देखना चाहेंगे Ashes में खेलते हुए। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।